वोट्च अब अब्रिवान, वेलकम बाक तो दे चानल, इंडियन एकॉनमिक डवलपमेंट चाप्टर नमबर 3 हम लोग कॉंटिन्यू कर रहे हैं, दो चाप्टर भाई, कम्पलीटली हो चुके हैं, प्लेलिस्ट मैंने वेल मैनर्ड वे में अरेंज कर दी है, आप लोग देख से देख रहे हो इसको, और इंडियन एकॉनमि सीरीज को बहुत बहुत ध्यान से पूरी जोश के साथ, पूरा बढ़या तरीके से तुम लोग शुरू कर रहे हो, तो चलो फिर शुरू करते हैं, बट आज यह नहीं कहूंगा, लेट्स बिकेंड, आज मैं तुम लोगों से बोचूंगा, हाउस दजोश, अब मैं थोड़ा सा आप लोगों का बेस बनाने के साथ-साथ इस चाप्टर को शुरू करना चाहूंगा, चाप्टर को शुरू तो हुआ ही हुआ अलड़ी, अग्रिकल्चर की हम लोग बात कर रहे हैं, बट ओवरॉल इंडियन एकॉनमी की अगर हम बात करें, तो देखो हमारे पास चाप्टर किस फ्लो में चल रहे हैं, सबसे पहले हम लोगों ने बात करी कि at the time of independence, इंडिया की क्या condition थी, ये बात ध्यान रखना जो मैं चीजे बता रहे हूं बहुत important है, सबसे पहला चाप्टर हमारा start हुआ, वो इंडिया at the time of independence या फिर हम लोग ये बोल सकते हैं कि independence से भी पहले के period की बात करी हम लोगों ने, independence से भी पहले की period की बात करी कि कैसे Britishers ने हम लोगों को exploit करा, किस तरीके से हमाई resources खतम करें, हम लोगों को ऐसा feeder use करा, कि सारा raw material यहां से ले गए, finished goods वहां से लेके आए, बना बनाया, हमारे exports के उपर heavy taxes लगा दिये, उनके imports free कर दिये, तो किस तरीके से हमने exploit करा हमने यह समझा, उसके बाद हम आगे बड़े, फिर हम अब जो चीजे देख रहे हैं, वो यह देख रहे हैं कि हमारे इंडिपेंडेंस के टाइम पे 1950 से 1990 के बीच में, जो हमारा main 5 year plans का, यह 40 years का period है, 1950 1950 से 1990 के बीच में, क्या scenario रहा, किस तरीके से क्या-क्या बदला हुआ है Indian economy में, किस तरीके से हम लोगों ने बहुत सारी problems को tackle करा, कैसे करा, यह हम सीख रहे हैं, अब यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखनी है, कि आपको तीन sectors के बारे में mainly पढ़ना है, पहला agriculture, दूसरा industrial, agriculture, industrial और तीसरा foreign trade, आपको यह तीन ही चीज़े हैं, जो ध्यान से समझ के चलनी है, आप agriculture में आप लोगों आज पढ़ाई रहा हूँ, मतलब already agriculture के features, problems, last part में करा दीता, अगर आपने नहीं देखे, तो this is your homework, आज बिल्कुल beginning से देखना, शुरू कर देना, 6-7 videos हैं, हो जा होगा 1991 से, जो हमारा new economic policy आ जाएगा, जिसमें LPG हम लोग पढ़ेगे, और उसके बाद हम और problems को discuss करेंगे, तो यह flow है syllabus का, जो आपको समझना बहुत जरूरी है, यह समझ गए तो समझों, Indian economy बिल्कुल set हो गया, समझे, pre-independence period से शुरू हुए, पहले की problems देखी, solutions देखे हो देख लिया, उसके बाद 40 साल का period, 1950 से 1990, इसके बीच में industrial policy resolution आया, उसके बीच में हम लोग ने, दो बार आया industry policy revolution, 48 और 56, उसके साथ साथ हम और आगे चलते हैं, तो यह green revolution वगारा आया, यह सारी चीज़े हम लोग देख रहे हैं, कैसे agriculture में reforms आया, यह सब हमने देखना ह तो यह 40 years का जो period है, इसको discuss करना है, और उसके बाद, after this, the new economic policy, 1991, किस तरीके से liberalization, privatization, globalization ने बदल के रख दिया सब कुछ, यह हमें समझना है, तो इसी flow में चलनी है, यह पूरी book, पूरा subject in fact, clear हुआ, अब आज मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ, the policy is to promote the growth in agriculture sector, हम लो the time of independence 47 बोलो, 1947 में, 75% people इंडिया में engaged है, agriculture में, और सबसे यहादा backward भी क्या है, agriculture ही है, यह चीज़ भी देखो, कि मतलब जो लोग, most of the population जो काम कर रही है, वो ही काम backward है, तो growth कहां से होगी भई, हमारी यहाँ पे growth के कुछ factors रखे गए थे, जिन पे काम करना चाहा government है, चाह उसको ध्यान में रखते हुए, अब agriculture को सही करने के लिए कुछ reforms लाए गए, तो agriculture में आपको ध्यान रखना है, major जो reforms हैं, वो दो parts में divided है, land reforms, जिसमें कुछ techniques को use करते हुए, जो जमीन पे नजायज कबजे थे, या फिर inequality थी, किसी के पास ज्यादा land, किसी के पास कम land, या या फिर जो tenants को, या फिर आप बोल सकते होगी, cultivators को exploit करा जा रहा था, उनको खदम करने के लिए ये land reforms हैं, और production को बढ़ाने के लिए, productivity को बढ़ाने के लिए, agriculture में crops पे ध्यान देने के लिए, एक reform जो चला, वो चला, green revolution, तो अगर हम बात करें कि लोगों की जमीन से संब पंदिल, कि उनकी land को किस तरीके से एक proper, well-mannered way में arrange करना है, वहाँ पे land reforms आये, और crops से related, green revolution आया, समझ में आई बात, अब हम शुरू करते है, land reforms के साथ, land reforms का जो focus था, वो था the change in ownership of land holding, land holdings का मतलब क्या है, कि जो land है, जो जमीन है, उसकी ownership किस के पास है, देखो पहले क्य आथा, mainly जो ownership थी, वो जमीदार के पास थी, जमीदारी सिस्टम चलता था, और मेहनत किस से गर आते थे, cultivators से, poor tenant से, मेहनत सारी वोगरे, पैसा सारा जमीदार ले जाए, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, government ने steps लिए, और कोशिश करी गई कि यह जो जमीदार है, इन से जमीदार ली जाए, किसी तरीके से, क्यों इन्होंने इतना अधा exploit करावा है, तो क्या reforms चले, सबसे पहले आया, the abolition of intermediaries, government ने का, intermediaries, जमीदार्स का abolition करेंगे हम लोग, इन जमीदार्स को बिलकुल abolish करो, इने हटाओ, ultimately, honor कौन होगा, जो जमीदार कौन होगा, जो जम होगा, ये government ने strategy अपनाई, जिसके अंदर main जो focus था, वो ये था, कि हम लोग किसी तरीके से, जमीदार्स को खतम करते हैं, कुछ states में successful हुआ, कुछ states में नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, because of administrative loopholes, वो ही, जमीदार्स ने क्या अगरा फाइदा उठाया, हमारे poor administration system का, और उन स्टेप्स लिए, उसके बाद the land ceilings, land ceilings क्या था, land ceilings था, एक limit set कर देना land की, क्या set कर देना, limit set कर देना, कि हर किसी के पास एक इतनी ही land हो सकती है, इससे जादा land नहीं हो सकती, तो limit set करना, ये देखना, कि ये maximum ceiling of land है, जो आपके पास रहेगी, इससे जादा नहीं maximum ceiling का मतलब है, कि एक basic, एक तरीके की deadline set कर दी, कि इससे जादा अगर किसी के पास land है, तो वो government अपने under require कर लेगी, और वो land किसको देदेगी, जो poor farmers हैं, जिनके पास land नहीं है, जिनके पास जमीन है ही नहीं, तो आपको अगर land रखनी है, तो या तो equality में रखनी होगी, कि स उसे acquire कर कि poor farmers को देनी कुछ गई, लेकिन बट फिर से, because of poor administration, ये भी बहुत ज्यादा successful नहीं रहा, हुआ benefit, बट बहुत ज्यादा नहीं, तो दो तो major land reforms में आता है, the abolition of intermediaries, उसके साथ-साथ land ceilings, अब इसके बाद हम लोगों ने पढ़ना है, the green revolution, ये तो जमीन को ठीक करने के लिए, दो main steps थे, revolution की बात करें, crops में क्या कर रहा, ये देखो, the traditional practices, जो पहले पुरानी practice चली आ रही थी, उसको replace करा गया by modern technology, modern technology लाई गई, modern technology में यहाँ पे हम लोग बात कर रहे है, mainly high yielding variety seeds, hyv seeds की बात कर रहे है, green revolution में ध्यान रखना, जो main focus था, वो किस पे था, the hyv seeds the high yielding variety seeds, की वो जो seeds हैं, उनमें although जादा पानी चाहिए, उसमें although जादा chemical fertilizers चाहिए, उसमें although जादा महनच चाहिए, लेकिन जो productivity है, वो एकदम boost करती है, बहुत जादा productivity दे रहे थे, ये hyv seeds, the aim was to raise production, production भी बढ़ जाए और productivity भी बढ़ जाए, अब सर, production और productivity में difference क्या है, production तो हो गया quantity और productivity हो गया कि पर hectare of land कितना generation होता है, तो production भी बढ़े और productivity भी बढ़े, दोनों बढ़ने चाहिए, green revolution refers to, ये green revolution लिखा है मैंने GR, कहीं तुम सोचो पता नहीं क्या है, green revolution refers to the large increase in production of food grains, ध्यान रखना major focus food grains पे था, wheat, rice, pulses, food grains due to use of hyv seeds, जिसका focus किस पे था, on the hy hyv seeds, hyv seeds use करा, traditional practice को अटाया, modern technique को ले के आए और हमें बहुत जादा इससे help मिली, इससे हमें काफी changes देखने को मिले हमारे agriculture system में, but क्या ये एकदम हो गया नहीं, green revolution दो faces में देखने को मिला, revolution के faces कौन कौन से हैं, सबसे पहले mid 60s, 70s, जिसमें mainly ये पंजाब region में देखने क को मिला, उसके बाद अगर हम second की बात करें, तो mid 70s to 80s, जिसमें ये all over India spread होता चला गया, मलब जो एक year कहा जाता है, वो 1966-67 कहा जाता है, जहां से ये start हुआ, 66-67, जहां से ये start हुआ, और start होने के बाद, start होने के बाद, बस फिर तो ये spread होता चला गया, पंजाब, आंदर stages थी, faces थी, जिससे green revolution हुआ है, अब green revolution हो तो गया, बट देखो हर चीज का फाइदा है, तो नुकसान तो है, तो green revolution के कुछ positives भी थे, कुछ negatives भी थे, आउट discuss करते हैं, positives और negatives, और उसके बाद आपका ये chapter complete हो जाएगा, as per TR gen, TR gen book अगर आप use करते हो, तो complete हो जाएगा, तो कोई फरक नहीं पढ़ता, आप अराम से करो, आप कोई भी बुक यूज करो, it doesn't matter, language change हो सकती है, लेकिन syllabus is completely as per N-C-E-R-T, तो चिंता करने वाली बात नहीं है, अच्छे से notes बनाओ, बुक रीडिंग करो, दो चार पोइंट इधर उधर अगर होते हैं, वो due to other different authors होते है बट stress लेने वाली कोई बात नहीं है, अराम से आप लोग पढ़ सकते हो, चलो, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग किसकी तरफ, green revolution के positives और negatives की तरफ, अब दो important questions आते हैं हमारे पास, benefits या positives of green revolution and negatives of green revolution, तो अगर हम बात करें सबसे पहले benefits की या positives की, तो हम लोग बोल सकते हैं से पहले तो, attainment of marketable surplus, अब क्या हो रहा था, हम लोग due to green revolution बहुत अच्छा production कर पा रहे थे, तो हमारे पास marketable surplus हो रहा था, surplus का मतलब क्या होता है, जब आप अपनी subsistence के बाद भी कुछ बहुत सारी productivity या बहुत सारा एक तरीके का stock of, किसी भी चीज़ का stock हो सकता है, यहाँ पे तो किसकी बात हो रही थी, stock of wheat, stock of basically food crops, तो इनकी बात हो रही थी, तो यहाँ पे हम लोग उनका surplus देखने को मिल रहा था, यानि अपना consumption के बाद भी, consumption के बाद भी हम लोग बहुत सारी saving कर पा रहे थे, basically, और उससे क्या फाइदा हो रहा था, marketable surplus देखने को मिल रहा था कि आप market में sale out कर सकते हो quantity को, बड़े दरीके से बेच सकते हो, उसके बाद buffer stock of food grains, buffer stock का मतलब कि आप food grains को store भी कर पा रहे थे, मैंने बताया ना savings कर रहे हो, तो store कर पा रहे हो, अगर कभी भी market में shortage होगी, तो उस shortage को आप बहुत easily दूर कर सकते हो, तो आपको buffer stock देखने को म low level income groups, low level income groups को क्या फाइदा हुआ देखो, as a consumer, अगर मैं बात करूँ, तो market में जब किसी भी चीज़ की supply बढ़ जाती है, पहले चीज़ों की shortage थी, तो चीज़े काफी expensive थी, महंगी थी, लेकिन अब जब produce का एकदम supply बढ़ गया, तो काफी price गिरने लगे, क्योंकि ultimately demand कम हो की supply बढ़ गया, price गिरने लगे, तो पहले बहुत सारे लोगों को जो affordability नहीं थी, जो afford नहीं कर पा रहे थे, अब वो अराम से afford कर सकते थे, तो काफी benefit हो रहा था low income level groups को, last में the change in farmers outlook, अब farmers को जो outlook है, नजरिया है, जो सोच है, mentality है, mindset है, वो change हो चुगा था, पहले क्या थ उनका mindset, subsistence, अब क्या हो चुका है, subsistence से हटा के, subsistence है, commercial, commercial का मतलब क्या होता है, कि वो अब business के तरीके से सोच रहे थे, पहले वो क्या सोच थे थे, बस इतना grow कर लें कि हम खा लें, हमारा खाना चल जाए दो टाइम का, अब नहीं, अब हुआईवी seeds की वजए से जो outlook ह वो क्या था, commercial की समान बेचें, बढ़िया तरीके से पैसा कमा है, तो यह सबसे ज़्यादा benefits से green revolution के, but फाइदा है तो नुकसान भी होगा, क्या negatives है, number one, limited crops, green revolution सिर्फ limited crops तक गया था, इसने equally हर crop पे impact नहीं डाला, इसने jute नहीं बढ़ा के दिया, इसने cotton नहीं बढ़ा के इसका जो major focus था, वो किसके उपर था हमारे पास, wheat के उपर, rice के उपर, इन चीज़ों के उपर, mainly इसका focus यहीं था, जो दूसरे crops हैं, उनके उपर ध्यान ही नहीं दिया गया, तो green revolution सिर्फ limited crops तक restricted रहे गया, due to which कुछ farmers हमीर हो गए, कुछ farmers, गरीब ही रहे गए, वो ही हमने आगे पढ़ाया, the uneven spread, uneven spread का मतलब क्या है, कि यह country के हर area तक नहीं पहुँचा, कुछ areas में गया, जैसे पंजाब, आंदरप्रदेश, कुछ areas में बहुत बढ़िया, कुछ areas में यह नहीं पहुच पाया, due to which फिर से, जो मकसद था, equality, वो equality हम generate नहीं कर पा रहे थे, तो inequality हमें देखने को मिल रही थी, number 3, benefited limited farming population, इसने बस एक limited farming population को ही benefit करा, क्यों, क्योंकि HYV seeds अगर आप use कर रहे हो, तो HYV seeds, high yielding variety seeds, आपसे proper irrigation facilities मांगते हैं, आपसे expensive fertilizers मांगते हैं, इनमें इनकी usage बहुत ज़ादा है, fertilizers की, insecticides की, pesticides की, पानी आपको proper चाहिए, तब आप काम कर सकते हो दूसरी बात, HYV seeds बहुत expensive हैं, तो due to which poor farmers इनको afford ही नहीं कर सकते थे, अगर poor farmers afford नहीं कर सकते थे, तो जो अमीर था भाई, उसी को फाइदा हुआ, उसी का production बढ़ा, वो और अमीर होता चला गया, और जो गरीब आदमी है, वो गरीब ही रह गया, उस तक तो ये seeds पहुँच चला गया, due to which farming फिर से, जैसा backward था, backward ही रह गया, और आज भी हम लोग देखते हैं कि farming में बहुत ज़्यादा backwardness है, although हम लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, अब हमारे पास नए नए टेकनीक्स आ रही हैं, टेकनलोजी आ रही हैं, but still isn't it too late, आज हमारी country को इतने साल हो चु सुनोगे, पढ़ोगे, बट यहाँ पर यह major problems है, जो green revolution में देखने को मिली, crops limited, uneven spread रहा, limited farming population को फाइदा करा और economic divide, gulp gap बढ़ता चला गया, gulp बढ़ता चला गया between poor and rich, इसी के साथ हमारा agriculture वाला topic समापत होता है, आज क्योंकि just introduction है, तो chapter को complete भी कर लिया, और बहुत भी वीडियो नहीं रखना, next class में हम लोग discuss करेंगे agriculture के बारे में और foreign trade के बारे में, और हमारा काफी सारा portion complete हो जाएगा, फिर हम आगे बढ़ सकते हैं, 1991 new economic reforms की तरफ, the new economic policy की तरफ, तो this is it for today, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और next class में मिलता हूँ मैं आपको कुछ और नए topics के साथ, thank you so much